यात्रियों से भरीद मोहन बस पूल के नीचे जागिरा जिसे की दर्जनों लोगों की स्थिती ना जूको गई है जानकारी के नुसर बता दें की रोज की तरह आज भी मोहन बस खुटी से चल कर जमसेतपूर जा रही थी मोहन बस सुबह 9 बजे खुटी से निकली थी जिसमें की 50 से 60 के बीच में यात्रियों की संख्या भरी हुई थी और ये बस खुटी तमार मुक्य सड़क पर सिंदरी के पास पूल के पास औनियंत्री थोकर पूल के नीचे जागिरा जिससे की दर्जनों लोग घायल हो गए पूलिस बल घटना थल पर पहुची और रातकारी में जुढ़ गए और एमुलेंस द्वारा अलग लग घायल यात्रियों को अलग अलग हौस्पिटल में पहुचाया गया इसमें अधिकतर घायल को सदर हौस्पिटल खुटी पहुचाया गया जहां कईयों की स्थिती जुक देखते हुए डॉक्टरों ने उसे बेहतर इलाज के लिए राची रिम्स रेफर कर दिया है। इसके साथ आपको बता देते हैं कि आज महन बस दुरगटना में जो लोग घायल हुए है उसकी अक्सुची हमें मिली है जिसका नाम इस परकार से है जो मैं आपको बता रहा हूँ पहला नाम है मोनिका देवी ये मेराल की रहने वाली है दूसरा लेलीता देवी ये भी पगरा की रहने वाली है दिपक तोपनो ये सुमनी का रहने वाला है उर्मिला देवी ये मेराल की रहने वाली है धननजे गोप ये अर्की का रहने वाला है पूजा देवी ये पूर्पूर का रहने वाला है, रजनी हस्सा ये जोजो टोली खुटी के रहने वाली है, राध्या कुमारी ये मेराल के रहने वाली है, सुजीत मुंडा ये तिरला का रहने वाला है, गीता देवी ये बुंडू की रहने वाली है, मागा नाग ये गुद्री का रहने वाला है बुदनी देभी ये लुगर का रहने वाली है पंचा महली ये रूगडी का रहने वाला है फिलाल इन 15 लोगों का नाम हमें मिला है जो घैलों में सामिल है घैलों की सुची आगे भी बढ़ सकती है अब तक मिली जानकारी के नुसार 15 लोग घैल है इनमें से कई लोगों को राची रीम्स भी रेफर कर दिया गया है वहीं इन गहलों का हाल चाल जानने के लिए खुटी के अनुमंदल पतादीकारी और अनुमंदल पुलिस पतादीकारी भी पहुचे हुए थे पाई ये सुनवाते हैं कि अनुमंडल पतादीकारी ने गहलों से मिलने के बाद क्या कुछ कहा अब आपको सुनवाते हैं इसीविल सर्जन रागेश्वर माजी ने पूल आकड़े क्या बता है अभी देखिए कि आरकी और यहां मिलाकर किसा पचीश अदमी इसा है जो भायल है उसमें से हमारा ये को महिला है उस सिरियास कंडिशन में है जिसको हम लोग रेफार कर रहा है आई आपको दिखाते हैं सदर हॉस्पिटल खुटी में किस तरह से भीड रहा जैसे ही लोगों को इस घटना की जानकारी मिली लोग भायरी संख्या में सदर हॉस्पिटल खुटी पहुँचे हलांकि इसमें अधिकतर लोग जातरियों के परिजन है और सभी लोग सदर हॉस्पिटल पहुंच कर अपने परिजनों से मिल रहे हैं और उनका हाल चाल जान रहे हैं हैं आग chamber. पर दोड़ आफ़ इसमें. अधर है। क्वाइब कर दो एम जिछ अगजनियों में हो एमगोरा जितला जसर नगजने चाहएब साजएब और में खंपटे प्लिम्ट बासमें खंपाफ दो जड़ा क्या कर दोगरेशब भी रदें के शाटरिद गने के उास में घास कर दो है जो साब कर दो है जब पर दो जो ठो हम ह दो錢 हमिला में ठोल्व देह दोथ शोब।